नमस्कार, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का target with Alok online institute में। मैं गौरव निरंजन आपके साम, सामने उपस्थित हूँ। एक बड़ी महत्वपूर्ण भर्ती परीक्षा उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा कराई जाएगी लॉकडाउन के तुरंत बाद, जिसका नाम है लेखपाल। इस परीक्षा का सभी को बेसब्री से इंतजार रहता है, क्योंकि यह परीक्षा देखा जाए तो बहुत अच्छी मानी जाती है, क्योंकि ट्रिपल एस सी कराता है और पेपर का पेपर का जो स्टैंडर्ड रहता है वो ना ज़्यादा लो रहता है और ना ज़्यादा हाई रहता है। बेसिकली अगर देखा जाए तो 100 नंबर का प्रश्न पत्र होना है, जिसमें अभी तक जितनी पुष्टि हुई है उसमें आपके चारों पोर्शन मैथ, रीजनिंग, जीएस और हिंदी, लेकिन रीजनिंग का पोर्शन थोड़ा सा कम होगा। मैथमेटिकल जो रीजनिंग होती वहां से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। बात की जाए अगर जीएस की, तो इस भर्ती परीक्षा में उन उम्मीदवारों के सफल होने की प्राथमिकता ज्यादा होगी जिनका जीएस वाला पोर्शन बहुत अच्छा होगा। बहुत अच्छे का मतलब ये है कि उन्हें करंट अफेयर्स की जानकारी होनी चाहिए अच्छी, और साथ ही साथ जो आपके पांच मूलभूत सब्जेक्ट हैं जीएस के, उनमें से पांचों में से अच्छे होने चाहिए। अगर पांचों अच्छे नहीं हैं लेकिन कम से कम तीन चार सब्जेक्ट तो बहुत अच्छे होने चाहिए। जैसे ज्योग्राफी हो गया, जहां से क्वेश्चन ज्यादा आते हैं, ज्योग्राफी आपका, हिस्ट्री आपका, पॉलिटी है आपका, ठीक ना, और साइंस। ट्रिपल एस सी साइंस और ज्योग्राफी से बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछता है, वो उसके अपेक्षा वो इकोनॉमिक्स और पॉलिटी के क्वेश्चन अपेक्षाकृत कम ही रखता है। लेकिन आपको मान के चलना है कि वो सारे प्रश्न एक समान पूछेगा और अच्छे से अपनी तैयारी करना है, ठीक ना। देखिएगा समय है अभी आपके पास, लॉकडाउन के तुरंत बाद भर्ती आएगी, ऐसा लोक सेवा आयोग या जो हमारी सरकार है उसके द्वारा ऐसा कहा गया था, एक दिन न्यूज़पेपर में आया था। उसी के लिहाज से बार बार आप लोगों के मैसेज आ रहे थे कि सर बैच स्टार्ट कीजिएगा, बैच स्टार्ट कीजिएगा। एक बात तो ये है कि विज्ञापन आया, दूसरी बात सर हम लोग घर में बैठे हुए हैं और हमें एक मौका है कि हम घर पे बैठ के पूरा का पूरा समय अपना तैयारी को दे सकते हैं। जैसा कि ravi sir ने आपको बताया था, लॉकडाउन में कुछ टीचर ऐसे हैं जो अवेलेबल हैं, कुछ ऐसे हैं जो अवेलेबल नहीं हैं, तो आपको चार क्लासें मिनिमम आपको मिलती रहेंगी, धीरे धीरे आपका सिलेबस कंप्लीट होता रहेगा। अगर अपने सिलेबस की बात करूं तो बखूबी मेरा चेहरा पहचान रहे होंगे। भूगोल और पर्यावरण में आपको पढ़ाऊंगा यहाँ पर भूगोल पर्यावरण, और साथ ही साथ ravi sir के साथ मिलके आपको यूपी स्पेशल में यूपी स्पेशल पढ़ाऊंगा और सर आपको उस यूपी स्पेशल का करंट पढ़ाएंगे, ठीक ना। तो आज हम स्टार्ट करते हैं भारतीय भूगोल से, और भारतीय भूगोल में जहां से हम पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं, जहां से अधिकांश क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ना केवल ट्रिपल एस सी में बल्कि अन्य परीक्षाओं में भी अच्छे खासे प्रश्न पूछे जाते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो ट्रिपल एस सी के अलावा या खंड शिक्षा अधिकारी और कोई परीक्षा दे रहे होंगे, पहले किसी कारणवश बैच नहीं ले पाया, अब देख रहे हैं कुछ ऐसा वीक पॉइंट रह गया होगा, यहाँ कंप्लीट कर लीजिएगा। हम जहां से स्टार्ट कर रहे हैं, हम स्टार्ट कर रहे हैं भारत की नदियां। देखिएगा ये बहुत अच्छा एक टॉपिक है भारत की नदियां। यहाँ से प्रश्न भी अच्छे आते हैं और रोचकता भी बढ़ती है, समझने में अच्छा लगता है कहाँ पर कौन सी नदी प्रवाहित हो रही है। तो भारत की नदियां से अगर देखा जाए तो प्रत्येक एग्जाम में दो से तीन प्रश्न यहाँ से पूछे जाएंगे। पूरी भारत की नदियां देखा जाए, उत्तर भारत, दक्षिण भारत, पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट, तो तीन से दो से तीन प्रश्न आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक ना। दूसरी बात यह है कि अगर हम भारत की नदियों को पढ़ेंगे तो सबसे पहले इन भारत की नदियों का वर्गीकरण किया गया। सबसे पहले इन भारत की नदियों का वर्गीकरण किया गया। एक नदी को नाम दे दिया गया ऐसी नदी, या जो नदियों का वर्गीकरण किया गया, सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि नदियों का वर्गीकरण किस आधार पर किया गया। तो भारत में दो प्रकार की नदियां पाई जाती हैं और इनका वर्गीकरण उत्पत्ति, उत्पत्ति का अर्थ जहां से उत्पन्न हो रही है, उत्पत्ति एवं जल की मात्रा, उत्पत्ति एवं जल की मात्रा, उत्पत्ति एवं जल की मात्रा के आधार पर भारत की नदियों को कितने भागों में बांट दिया गया? तो भारत की नदियों को बांट दिया गया दो भागों। कितने भागों में बांट दिया गया? भारत की नदियों को दो भागों में बांट दिया गया। एक ऐसी नदी जिसकी उत्पत्ति हिमालय से हो रही है और हिमालय से होने के कारण इनको नाम दे दिया गया हिमालय नदियां। क्या नाम दे दिया गया? इनको नाम दे दिया गया हिमालय नदियां। अब आप समझिएगा, इस हिमालयी शब्द में, हिमालय शब्द में एक शब्द लिखा है हिम, और हिम का अर्थ क्या होता है? बर्फ। हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में बर्फ जमी रहती है और बर्फ के जमे रहने के कारण उसकी ऊंचाई अधिक है। जैसे जैसे ऊपर बढ़ते जाएंगे, जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाएगी, वैसे वैसे टेम्परेचर में कमी आएगी। तो हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में बर्फ पाई जाती है और बर्फ के पिघलने से पानी का निर्माण होता है, और जब ये पानी एक निश्चित दिशा में प्रवाहित होने लगता है तो उसी को हमने दे, नाम दे देते हैं नदी। कौन सी नदी? हिमालय से निकलने वाली नदी, अर्थात हिमालय नदियां। तो हिमालय नदियों में क्या होता है कि पानी बाहर निकलता है हिम के पिघलने से, और वर्ष भर यह वर्ष भर यह पानी पिघलता है, और वर्ष भर पानी पिघलने के कारण इनको एक नाम दे दिया गया, और नाम दे दिया गया बारह मासी, बारह मासी नदी। क्या नाम दे दिया गया? बारह मासी नदी। यहाँ पर बारह मासी नदी का अर्थ ये है कि ऐसी नदी जिसमें हमेशा जल पाया जाएगा, और ऐसी नदी जिसमें हमेशा जल पाया जाएगा उसके लिए एक शब्द और यूज कर दिया और नाम दे दिया गया एवरग्रीन, अर्थात सदाबहार। क्या नाम दे दिया गया? उसको नाम दे दिया गया सदाबहार नदी। तो चाहे हम हिमालय नदियां का है, चाहे बारहमासी नदियां का है, या सदाबहार नदियां का है, एक ही बात है। दूसरी नदी जो है, ये नदियां भारत के प्रायद्वीपीय वाले क्षेत्र से निकलती हैं। अगर हम भारत के प्रायद्वीपीय क्षेत्र की बात कर रहे हैं तो प्रायद्वीप स्थल खंड का एक ऐसा भाग होता है जिसके तीन ओर क्या पाया जाता है, जिसके तीन ओर जल होता है। भारत है और भारत के यहाँ पर तीन ओर जल है। अगर हम पूरब दिशा में देखें, आगे वाली दिशा में सब पूरब होती है तो यहाँ पर बे ऑफ बंगाल है। पश्चिम में देखें तो यहाँ पर अरेबियन सी है और दक्षिण में देखें तो यहाँ पर इंडियन ओशियन अर्थात हिंद महासागर है। तो भारत तीन ओर से क्या है, तीन ओर से भारत पानी से घिरा हुआ है, इसलिए इसके लिए एक शब्द यूज कर दिया गया है, इंग्लिश में पेनिनसुला बोलते हैं और हिंदी में नाम दे दिया गया प्रायद्वीप। क्या नाम दे दिया गया? हिंदू में नाम, हिंदी में नाम दे दिया गया प्रायद्वीप। अगर कई बार तो यही पूछ लिया जाता है प्रायद्वीप क्या है, तो स्थल का एक ऐसा भाग जिसके तीन ओर जल पाया जाए उसको हम क्या कहते हैं, प्रायद्वीप कहते हैं। अब इस प्रायद्वीपीय भाग में ये दक्षिण भारत का क्षेत्र है, तो प्रायद्वीपीय नदियां, यहाँ से निकलने वाली नदियों को प्रायद्वीपीय नदियां या दक्षिण भारत की नदियां कहा जाता है। अब प्रश्न ये आता है कि सर हिमालयी नदियों में तो ठीक है, आपने कहा कि हिम है और हिम पिघलेगी तो बर्फ का निर्माण होगा, लेकिन यहाँ तो हिम नहीं पाई जाती, दक्षिण भारत में हिम नहीं पाई जाती, बर्फ ग्लेशियर, ग्लेशियर मतलब बर्फ के विशाल भूभाग, तो यहाँ पर बर्फ नहीं पाई जाती, फिर पानी कहाँ से आता है? तो जब मानसून आता है, जब मानसून आता है तो मानसून के आने के कारण यहाँ पर बारिश होती है, और मानसून के कारण जब यहाँ पर बारिश होती है तो इन नदियों में पानी आ जाता है। तो इन नदियों को नाम दे दिया गया, कौन सी नदी? इन नदियों को नाम दे दिया गया मानसूनी नदियां या मौसमी नदियां। अब मानसून एक निश्चित समय में आएगा और वो निश्चित समय क्या होता है? बरसात। तो इसलिए इन नदियों को एक नाम दे दिया गया बरसाती नदियां। तो चार नाम हमने बताए, दक्षिण भारत की नदियां, प्रायद्वीपीय नदियां, बारह सॉरी बरसाती नदियां या फिर कौन सी मानसूनी या मौसमी नदियां, ऐसी नदियां जिनमें एक निश्चित मौसम में जल पाया जाएगा, ठीक ना। तो यहाँ पर हम नाम लिख लेते हैं, प्रायद्वीपीय, प्रायद्वीपीय या दक्षिण भारत की नदियां, प्रायद्वीपीय या दक्षिण भारत की नदियां, एक नाम तो ये हो गया, प्रायद्वीपीय या दक्षिण भारत की नदियां, ठीक ना। दूसरा बरसाती नदियां, बरसाती नदियां, बरसात के मौसम में जल पाया जाएगा, इसलिए क्या नाम दे दिया गया? बरसाती नदियां। और एक नाम और दे दिया गया इसको, कौन सा? मौसमी नदियां, ठीक ना। अब देखिएगा triple S C, triple S C जो आपका आयोग कराता है उसका स्टैंडर्ड अगर हम देखें तो रेलवे या एसएससी के एग्जाम से ऊपर है। और लोक सेवा आयोग के द्वारा जितनी भी परीक्षाएं आयोजित की जाती हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा, जैसे पीसीएस है, जैसे अब तो लोअर पीसीएस लोक सेवा आयोग नहीं कराता वही कराने लगा ट्रिपल सी, जैसे खंड शिक्षा अधिकारी है तो उस लेवल से थोड़ा नीचे रहता है। अब अगर यहाँ पर तो एक ये हो जाएगा सर इससे संबंधित नदियां और इससे संबंधित नदियां, वो तो मैं हर एक बैच में पढ़ाता हूँ, पिछले लेक्चरों में भी कई बार पढ़ाया हूँ। अब यहाँ पर एक नया क्वेश्चन बनाएगा वो कि भारत में दो प्रकार की नदियां पाई जाती हैं, बरसाती नदियां और बारहमासी नदियां, दोनों में अंतर, या भारत की नदियों में पाए जाने वाले अंतर को समझाएं, क्या अंतर है इनमें। अब आपको दे देगा कथन कारण वाले प्रश्न दे देगा कि हिमालय नदियों में हमेशा जल पाया जाता है इसलिए उनमें परिवहन सुगम है। भाई आप बताइएगा कि अगर इनमें हमेशा पानी पाया जाएगा तो जलमार्ग, जलमार्ग यानी पानी के माध्यम से एक स्थान पर दूसरे स्थान पर जाने वाले मार्ग को जलमार्ग कहते हैं। एन डब्ल्यू एक है, एन डब्ल्यू दो है, एन डब्ल्यू तीन है। तो जलमार्ग की बात की जाए, जलमार्ग कहाँ बनाया जाएगा? जहां पर हमेशा पानी पाया जाएगा, जहां पर पानी हमेशा पाया जाएगा। और जलमार्ग यहाँ पर नहीं बनाए जाएंगे क्योंकि यहाँ पर पानी कम पाया जाता है। आपने भारत सरकार की एक योजना का नाम सुना होगा, योजना का नाम है नदी जोड़ो परियोजना। नदी जोड़ो योजना या नदी जोड़ो परियोजना, आखिर क्यों नदियों को जोड़ा जा रहा है? उत्तर भारत की या हिमालयी नदियों को प्रायद्वीपीय नदियों से जोड़ने की बात कही गई। क्यों? क्योंकि इन नदियों में हमेशा पानी नहीं पाया जाता है। इन नदियों में हमेशा पानी नहीं पाया जाता है तो दक्षिण भारत के क्षेत्र में सिंचाई कार्य कैसे होंगे? तो कहा गया कि हिमालय की नदियां जहां पर हमेशा जल पाया जा रहा है उन नदियों को प्रायद्वीपीय नदियों से क्या कर दिया जाए, प्रायद्वीपीय नदियों से जोड़ दिया जाए। प्रायद्वीपीय नदियों से क्या कर दिया जाए, जोड़ दिया जाए, ठीक ना। तो अंतर आपको समझने हैं। हिमालय नदियां, इनमें पानी अधिक है, पानी अधिक है तो अधिक मात्रा में क्या करेगी, जब धरातल से प्रवाहित होंगी तो अधिक मात्रा में धरातल का कटाव करेंगी, और धरातल के कटाव करने की प्रक्रिया को नाम दिया जाता है अपरदन, इरोजन बोलते हैं इंग्लिश में, अपरदन यानी कटाव करना। तो अगर हम आपसे कहें कि हिमालय नदी और बरसाती नदियों में से अपरदन का दर किसका अधिक होगा, हिमालय नदियों का, और अपरदन का दर कम किसका होगा, किसका, बरसाती नदियों। एक शब्द और बोल रहा हूं मैं, और शब्द का नाम है विसर्पण। विसर्पण का मतलब होता है नदी इस प्रकार चलती है, नदी इस प्रकार चलती है। नदी विसर्पण तभी करेगी जब वह अपने साथ अवसादों को बहाकर लाएगी। अवसाद पहले नदी मान लीजिएगा ऐसे सीधी बह रही थी, लेकिन यहाँ पर अवसाद एकत्रित होने के कारण वो क्या करेगी, अपना मार्ग बदल लेगी। वो क्या करेगी, अपना मार्ग बदल लेगी। जितनी भी मार्ग बदलने वाली नदियां हैं, जैसे ब्रह्मपुत्र नदी असम का शोक कहा जाता है। शोक क्यों कहा जाता है, मार्ग बदलती है और मार्ग बदलने के कारण असम के क्षेत्र में बाढ़ आ जाती है। दूसरी नदी की अगर बात करें हम, जैसे कोसी नदी, कोसी नदी बिहार का शोक कहलाती है। क्यों कहलाती है? क्योंकि नेपाल के तराई क्षेत्र से निकलती है और अपने साथ इतना मलबा लेकर आती है कि बीच मार्ग में उसको स्थापित कर देती है, जिस कारण से जब नदी उस मार्ग में नहीं जाती है वो अपना साइड से मार्ग बदल लेती है।
तो ऐसी नदियां जो अपना मार्ग बदल लेती हैं उनको विश्वासघाती नदी के नाम से जाना जाता है। क्या नाम दे दिया जाता है? विश्वासघात, ठीक ना। विश्वासघाती नदी, विश्वास नहीं कर सकते इस पर कि ये हमारे लिए सही होगी। और उन नदियों के द्वारा बाढ़ भी अधिक मात्रा में आती है, जिस कारण से जन धन की हानि होती है, और जन धन की हानि होने के कारण ही इसको एक नाम दे दिया गया, क्या? शोक नदी। बिहार का शोक कोसी, असम का शोक ब्रह्मपुत्रा, बंगाल का शोक दामोदर। तो इस प्रकार से इनको आपको याद रखना है, ठीक ना। अब बात आते हैं कि सर हिमालयी नदियां और बरसाती नदियों में के इनके आप एग्जाम्पल, तो अगर हम हिमालयी नदियों के लिखें, ठीक ना, <coughs> यहाँ पर मैं हिमालयी नदियां के अंतर्गत हिमालय की नदियां, हिमालयी नदियों के अंतर्गत कौन कौन सी नदियां हैं, तो सिंधु और उसकी सहायक नदी जैसे सिंधु, झेलम, सिंधु, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज, गंगा और उसकी सहायक नदियां जैसे गंगा, जैसे रामगंगा, गंगा, रामगंगा, जैसे आपकी गंडक, घाघरा, कोशी, ठीक ना, महानंदा, महानंदा, यमुना, ठीक ना। इसके अलावा ब्रह्मपुत्र और उसकी सहायक नदियां ब्रह्मपुत्र, ठीक ना। तो ये सभी हिमालय से निकलने वाली नदियां हैं। अगर हिमालय से निकलने वाली नदियां हैं तो अपर्दन अधिक करेंगी, अपर्दन अधिक करेंगी तो बाढ़ आएगी, बाढ़ अधिक आएगी तो क्या होगा, इन्हें शोक कहेंगे। कई सारी शोक वाली नदियां हैं। दूसरी अगर हम बात करें दक्षिण भारत की नदियों की, कहाँ की बात की जा रही है? दक्षिण भारत की नदियां। और दक्षिण भारत की नदियों में अगर हम स्टार्ट स्टार्टिंग से देखें तो महानदी, गोदावरी, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा। उसके बाद कावेरी नहीं है, कावेरी अपवाद है। क्यों अपवाद है हम समझा देंगे आपको। नर्मदा, ताप्ती, बैगई, पेन्नार, बैगई, वैगई के बाद कौन सी है? पेन्नार हो गई आपकी। उसके बाद अगर और बात करें तो चंबल, बेतवा, केन, सोन आदि। दामोदर झारखंड से निकलती है, दामोदर, ठीक है ना। अपवाद कावेरी नदी है। कावेरी नदी का अपवाद ये है कि कावेरी नदी अगर देखा जाए तो उत्पत्ति की दृष्टि से दक्षिण भारत की नदी है। अगर उत्पत्ति की दृष्टि से दक्षिण भारत की नदी है तो इस नदी में केवल केवल बरसात के समय जल पाया जाना चाहिए, लेकिन इस नदी में वर्ष भर जल पाया जाता है और यही इसके अपवाद का कारण है। तो अपवाद क्या है? अपवाद है आपकी कौन सी नदी? तो अपवाद है आपकी कावेरी नदी। कौन सी नदी अपवाद है? तो इसमें अपवाद हो जाती है आपकी कौन सी नदी? कावेरी नदी, ठीक ना। ये आपको याद रखना है। ऐसे इसी प्रकार से बना लीजिएगा, एक एक से इन नदियों को पढ़ना हम लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चले देखिएगा, अगर आप हमारे इस ONLINE BATCH में एडमिशन लेना चाहते हैं तो ये हमारा नंबर है 8736093317। आपको Whatsapp के माध्यम से याद रखिएगा, कई बार आप लोग टेक्स्ट मैसेज भेजते हैं फिर प्रॉब्लम होती है। Whatsapp के माध्यम से आपको लेखपाल ENTRY लिखकर इस नंबर पर भेज देना है, ना तो आपको अपना नाम लिखना ना कुछ। Whatsapp पर आप इस नंबर को अपने Whatsapp में सेव कीजिएगा, उस पर लेखपाल ENTRY लिखकर Whatsapp के माध्यम से मैसेज सेंड कर दीजिएगा। प्राथमिकता क्या है, आ, क्या फी है, क्या इसका स्ट्रक्चर है, ये सारी चीज़ें आपको वहीं पर बता दी जाएंगी, ठीक है ना। आइएगा अपने टॉपिक पे चलते हैं। अब एक एक से हम लोग नदियां पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो भारत की मैं सबसे लंबी नदी से सबसे पहले आपको अवगत कराऊंगा और इस नदी का नाम है गंगा। क्या नाम है? तो इस नदी का नाम है गंगा नदी। क्या नाम है? गंगा नदी, ठीक है ना। अगर हम दो पहले दो चीजें, दो टर्म समझ लेते हैं, एक आता है सबसे बड़ी नदी, एक आता है लंबी नदी। तो बड़ी नदी का संबंध, बड़ी नदी का अर्थ होता है कि ऐसी नदी जिसमें पानी धारण करने की क्षमता, ऐसी नदी जिसमें पानी धारण करने की क्षमता अधिक होती है उसको बड़ी नदी कहते हैं। और भारत की सबसे बड़ी नदी ब्रह्मपुत्रा है, आयतन उसका ज्यादा है। लंबी का मतलब होता है ऐसी नदी जो जितनी ज्यादा दूरी तय करेगी उसको बोलते हैं लंबी नदी। क्या बोलते हैं? लंबी। तो भारत की सबसे लंबी नदी का नाम बताएं, गंगा। सबसे देखिएगा यहाँ पर दोनों चीजें आपको फैक्ट समझना है और फैक्ट के साथ साथ कंसेप्ट भी समझना है।
बहुत सारी भर्ती परीक्षाएं आएंगी अभी, तो मैं नहीं चाहता हूं या कोई भी हमारा इंस्टीट्यूट कभी नहीं चाहता है कि बार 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 आप एडमिशन लेते रहिए। एक बार पढ़िएगा, अच्छे से टीचरों से पढ़िएगा, भटकाव से थोड़ा बचिएगा। जैसा कल ravi sir ने भी आपको बताया था, कई सारे इंस्टीट्यूट हैं आपको प्रलोभन देंगे, सस्ते में बैच चला रहे हैं, हमारे पास पढ़ लीजिएगा, जबकि उनका ऑनलाइन में कोई वजूद भी नहीं है, ऑनलाइन में उनका कोई वजूद भी नहीं है। और देखते हुए, अवसर देखते हुए कि ऑफलाइन क्लास नहीं संचालित हो पा रही हैं, इसलिए ऑनलाइन अपना चलाने लगे। तो ऐसा मत सोचिएगा और वहीं पर जुड़िएगा जो संस्थान विश्वसनीय हो। और हमारे जितने भी स्टूडेंट हैं जो आपको जो देख रहे हैं अभी भी मुझे, तो वो कमेंट करके बताएंगे कि कितने ईमानदारी से, चाहे कोई बैच हो। हाँ, कुछ अभी एक बैच ऐसा भी है, दो बैच ऐसे भी हैं जो अभी पेंडिंग पड़े हैं, उनमें भी क्लास तीन या चार तारीख से संचालित होने लगेंगी। तो जितने भी हमारे स्टूडेंट हैं जो हमारे किसी न किसी बैच से जुड़े हुए हैं, आप लोग बताइएगा जरूर, ये जो नए विद्यार्थी हैं कहीं भटकाव की स्थिति उत्पन्न ना हो, भटकिएगा मत, आप बहुत सही जगह पर हैं। ईमानदारी से, चाहे हम हो, चाहे ravi sir हो, चाहे आपके राजकुमार सर हो, संदीप सर हो, गौरव पांडे सर हो, प्रत्येक टीचर आपको लगन के साथ पढ़ाएगा। और न केवल हम पढ़ाएंगे, आपको पढ़ाएंगे, टेस्ट सीरीज देंगे, प्रैक्टिस देंगे, मैराथन क्लास देंगे, डाउट क्लास देंगे, सब कुछ अवेलेबल होगा, सब कुछ अवेलेबल होगा। ईमानदारी बस इतना बरतनी है कि जिस प्रकार हम मेहनत से पढ़ाएंगे उसी प्रकार आपको मेहनत से पढ़ना है। देखिएगा, आजकल लॉकडाउन है और लॉकडाउन के क्षेत्र में एक बीमारी बहुत ज़्यादा फैल रही है, कोरोना वायरस नहीं, कोरोना वायरस तो एक बीमारी है ही, उसके अलावा भी एक बीमारी है और उस बीमारी का नाम है टिकटॉक। उस बीमारी का नाम क्या है? टिकटॉक। बहुत सारे लोग देखते हैं, जहां पर मैं रहता हूं, जहां पर मैं रहता हूं वहां पर भी आजू बाजू बहुत सारे लोग देखते हैं, हमेशा सुनता रहता हूं, उसमें एक ही गाना बार बार आता है, एक ही गाना, और ट्रेंड चढ़ता है एक ही गाने को कई सारे लोग। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं उसके बारे में नहीं बता रहा हूँ। लोग बाग अगर देखा जाए तो वो बहुत सही भी चीज है, देखा जाए तो बहुत ज्यादा डाटा खर्च होता है और बहुत ज्यादा समय भी। वो एक ऐसी बीमारी है कि अगर आप उसको देखना प्रारंभ कर दिए तो आपका कब एक घंटा बीत जाएगा उसको स्क्रॉलिंग करते करते आपको पता नहीं चलता है। <coughs> कुछ लोग उसका फायदा भी ले रहे हैं, उसमें कई सारे ऐसी वीडियो डालते हैं, कई सारे लोग ऐसे भी हैं जितने अच्छे वीडियो डालते हैं कि उनसे हमें मोटिवेशन मिलता है। हमें उनसे क्या मिलता है? मोटिवेशन मिलता है। कल ही मैंने उस पर एक देखा था, मैं भी देखता हूँ, ऐसी बात नहीं, मैं भी देखता हूँ, लेकिन उतना ही दो चार पाँच दस मिनट बस। उसमें मैंने एक बड़ी अच्छी बात कल पढ़ी थी, सुनी थी सॉरी, कि इंसान दो तरह से बदलता है, या तो वो स्वयं बदल जाए या उसे समय परिवर्तित कर दे, या तो वह स्वयं बदल जाए या समय उसे बदल दे। अगर बाबू स्वयं बदल गए तो बहुत अच्छा है, स्वयं बदल गए तो बहुत अच्छा है, और समय ने आपको परिवर्तित कर दिया, समय ने आपको बदला तो समझ लीजिएगा बहुत खतरनाक होने वाला है। मौका है आपके पास, लॉकडाउन में घर पर बैठकर अच्छे से मौका है आपके पास इस भर्ती परीक्षा को पढ़ें।
अच्छे से पढ़िएगा और जब अच्छे से पढ़ेंगे तो निश्चित रूप से आप सफल हो जाएंगे। निश्चित रूप से आप क्या हो जाएंगे? निश्चित रूप से आप सफल भी होंगे और उस सफलता में हम और हमारी पूरी टीम आपके साथ मेहनत करेगी, आपके साथ मेहनत करेगी। ईमानदारी से पढ़ना है, भटकाव की स्थिति उत्पन्न नहीं होना है। चाहे थोड़ा सा पढ़िएगा, पढ़िएगा डेली, चाहे थोड़ा सा पढ़िएगा, पढ़िएगा डेली, और डेली पढ़ेंगे तो यही एक मूल मंत्र होता है जो आपको आपको आपके शिखर तक पहुंचाता है, आपकी सफलता तक पहुंचाता है। आप 25 घंटे पढ़े एक दिन कोई मतलब नहीं, आप डेली पढ़िएगा, चाहे दो ही घंटे पढ़िएगा लेकिन डेली पढ़िएगा, उसका नतीजा अलग होता है, ठीक है ना। आइएगा, गंगा नदी क्या है? सबसे लंबी नदी। क्या है? गंगा नदी सबसे लंबी नदी है। गंगा नदी क्या है? तो गंगा नदी भारत की सबसे लंबी नदी है। कहाँ की? भारत की, ना कि विश्व की। और विश्व की पूछा जाए तो नील, भारत की सबसे लंबी नदी। अगर इसकी हम लंबाई की बात करें तो लगभग 2525, इसकी लंबाई कितनी है? 2525 किलोमीटर। इसकी लंबाई कितनी है? तो इसकी लंबाई है 2525 किलोमीटर, ठीक ना। समझिएगा, भारत की सबसे लंबी नदी और लंबाई कितनी है? 2525। अगला क्वेश्चन, गंगा नदी 2525 किलोमीटर तो इसकी लंबाई है, यह भारत के कौन-कौन से राज्यों से गुजरती है? मैं डायग्राम बनाऊंगा। गंगा नदी के अगर हम अपवाह क्षेत्र की बात करें, अपवाह क्षेत्र का मतलब होता है जिस क्षेत्र से होकर बहती है, जिस क्षेत्र से होकर ये बहती है। तो अगर हम बात करें कि इसका अपवाह क्षेत्र का क्या है, कौन-कौन से राज्यों से होकर ये बहती है, तो अपवाह क्षेत्र की बात करते हैं तो पांच राज्यों से होकर बहती है। क्रम से लिख रहा हूं, उत्तराखंड, उत्तराखंड, उत्तराखंड के बाद पहुंचती है कहां? उत्तराखंड के बाद उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के बाद कहां पहुंचती है? उत्तर प्रदेश के बाद पहुंचती है बिहार, बिहार के बाद कहां पहुंचती है? झारखंड, और झारखंड के बाद कहां चली जाती है? झारखंड के बाद चली जाती है पश्चिम बंगाल। झारखंड के बाद कहां चली जाती है? पश्चिम बंगाल। और पश्चिम बंगाल के बाद, पश्चिम बंगाल के बाद चली जाती है बांग्लादेश, और बांग्लादेश के बाद बंगाल की खाड़ी में विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा का निर्माण करती है, जिसका नाम है सुंदरबन डेल्टा। मैंने इतना पढ़ाया कि इस नदी का संबंध भारत के इन पांच राज्यों से है, वो क्वेश्चन दूसरा पूछेगा। गंगा नदी भारत के इन पांच राज्यों में बहती है, किसी न किसी राज्य में गंगा नदी की लंबाई सबसे अधिक होगी और किसी न किसी राज्य में गंगा नदी की लंबाई सबसे कम। तो सबसे अधिक लंबाई वाला राज्य पूछेगा आपसे, तो याद रखिएगा गंगा नदी की सबसे अधिक लंबाई उत्तर प्रदेश में है। हमें यूपी स्पेशल में आपको ये भी पढ़ाऊंगा कि गंगा नदी उत्तर प्रदेश के कौन-कौन से जिलों से होकर बहती है। अभी नहीं, अभी नहीं, क्योंकि अभी हम भारत के संदर्भ में पढ़ रहे हैं, उत्तर प्रदेश के संदर्भ में नहीं पढ़ रहे हैं। अगर सबसे अधिक लंबाई उत्तर प्रदेश में है तो सबसे कम लंबाई भी किसी ना किसी राज्य में होगी। तो सबसे कम लंबाई जिस राज्य में, उसका नाम क्या है? उसका नाम है झारखंड। उसका नाम क्या है? झारखंड। उत्तर प्रदेश के बाद गंगा नदी की सबसे अधिक लंबाई कहां पर होती है? तो होती है पश्चिम बंगाल। कहां होती है? पश्चिम बंगाल। ये टर्म आपको याद रखने पूछे जाते हैं, ठीक ना, ये आपके पूछे जाते हैं। तो गंगा नदी।
<coughs> गंगा नदी, ये गंगा नदी के बारे में बेसिक बेसिक चीजें हैं। उन्नीस सौ पचासी में, उन्नीस सौ पचासी में राजीव गांधी जी की सरकार थी, राजीव गांधी सरकार, कांग्रेस की राजीव गांधी सरकार थी, और इस सरकार के द्वारा एक प्रोग्राम चलाया गया जिसका नाम है जीएपी गैप, और इस गैप का फुल फॉर्म है Ganga action plan, Ganga action plan, Ganga action plan, ठीक है ना। ये प्लान क्या है, क्यों चलाया गया? तो गंगा नदी के प्रदूषण को कम करने के लिए, गंगा नदी के प्रदूषण को कम करने के लिए, प्रदूषण को कम करने के लिए। आपसे क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, गंगा एक्शन प्लान किस वर्ष चलाया गया? उन्नीस सौ पचासी। किस सरकार के द्वारा चलाया गया? राजीव गांधी सरकार के द्वारा। किस सरकार के द्वारा? राजीव गांधी सरकार के द्वारा ही चलाया गया था, ठीक ना। बस अभी हम इसी के बारे में बता रहे हैं, फिर डिटेल में इसके बारे में और समझेंगे। आइएगा अब गंगा नदी का हम निर्माण करते हैं। गंगा नदी का निर्माण करने के पूर्व कई सारी छोटी-छोटी नदियां आती हैं, आपस में मिलती हैं और एक बड़ी नदी का निर्माण करती हैं। उत्तराखंड राज्य में एक पर्वत है, या आप कह लीजिएगा ग्लेशियर है, जिसका नाम है सतोपथ, सतोपथ हिमानी, हिमानी यानी ग्लेशियर, ठीक ना। इस सतोपथ हिमानी से दो नदियां निकलती हैं, एक इस छोर से और इस छोर से। इस नदी का नाम है धौली गंगा और इस नदी का नाम है विष्णु गंगा। धौली गंगा और धौली गंगा के बाद कौन सी गंगा है? धौली गंगा और विष्णु गंगा। विष्णु गंगा जो नदी है, विष्णु गंगा नदी के तट पर ही बद्रीनाथ है। क्या है? बद्रीनाथ। हिंदू धर्म में या सनातन धर्म का एक महत्वपूर्ण क्या है? सनातन धर्म का एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थान है। और थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे तो यहीं पर एक और महत्वपूर्ण स्थान है जिसका नाम है जोशी मठ। क्या नाम है? जोशी मठ। जहां पर ये नदियां आकर मिलती हैं, यहां पर एक प्रयाग है और इस प्रयाग का नाम है विष्णु प्रयाग। इस प्रयाग का नाम क्या है? तो इस प्रयाग का नाम है विष्णु प्रयाग। <coughs> अगर आपसे पूछा जाए कि बद्रीनाथ और जोशी मठ तीर्थ स्थल किस नदी किनारे हैं? विष्णु गंगा नदी किनारे हैं। धौली गंगा और विष्णु गंगा कहां पर आकर मिलती हैं? विष्णु प्रयाग में। और विष्णु प्रयाग में जब ये नदियां मिल जाती हैं, विष्णु प्रयाग में जब ये नदी मिलती हैं तो यहां से एक न्यू नदी का निर्माण होता है और जो न्यू नदी का निर्माण होता है, इस न्यू नदी का नाम है अलकनंदा।
इस न्यू नदी का नाम क्या है? तो इस न्यू नदी का नाम है अलकनंदा नदी। क्या नाम है? अलकनंदा नदी। अलकनंदा का निर्माण होता है। इस अलकनंदा नदी से, इस अलकनंदा नदी से इस साइड से एक नदी आकर इस प्रकार मिलती है। अगर हम नदी की बात करें तो इस नदी का नाम है पिंडार नदी। कौन सी नदी है? पिंडार नदी। पिंडार नामक ग्लेशियर से निकलती है और अलकनंदा नदी में आकर ये मिल जाती है। और अलकनंदा नदी में जहां पर आकर मिलती है, यहां पर एक प्रयाग है और यहां पर जो प्रयाग है, इस प्रयाग का नाम है कर्ण प्रयाग। क्या नाम है? तो यहां पर एक प्रयाग है और इस प्रयाग का नाम क्या है? कर्ण प्रयाग। ऊपर पिंडार नदी के पहले एक और छोटी सी नदी आकर मिलती है नंदाकिनी, और नंद प्रयाग में आकर मिलती है। मैं बना देता हूं, कुछ भी शेष ना रहे ताकि आप परीक्षा में प्रश्न ना छोड़ें। उसके पहले एक छोटी सी नदी आकर मिलती है, इस नदी का नाम है नंदाकिनी। नंदाकिनी। और नंदाकिनी नदी जहां पर आकर मिलती है अलकनंदा से, याद रखिएगा ये जब तक मैं व्हाइट कलर से बनाऊंगा वो अलकनंदा ही रहेगी। जहां मिलती है यहां पर नंद प्रयाग है। क्या नाम है? तो इस नदी का नाम है नंद प्रयाग, ठीक ना। अब अलकनंदा से जब पिंडार नदी मिल जाती है कर्णप्रयाग पर, तो अभी भी इस नदी का नाम क्या है? तो अभी भी इस नदी का नाम अलकनंदा है। अभी भी इस नदी का नाम क्या है? तो अभी भी इस नदी का नाम क्या है? इस नदी का नाम है अलकनंदा। और अलकनंदा से अब इस साइड से एक नदी आकर मिलती है, अलकनंदा से अब इस साइड से एक नदी आकर मिलती है, और जो नदी आकर मिलती है ये यहां से, ठीक ना। इस नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है मंदाकिनी नदी। कौन सी नदी है? तो यहाँ पर जो नदी आकर मिलती है इस नदी का नाम मंदाकिनी। और मंदाकिनी जहां पर आकर मिलती है वहां पर एक प्रयाग है, और इस प्रयाग का नाम क्या है? तो इस प्रयाग का नाम होने वाला है, यहाँ लिख दे रहा हूं मैं, इस प्रयाग का नाम है रुद्र प्रयाग। क्या नाम है? तो इस प्रयाग का नाम है रुद्र प्रयाग। कौन सा प्रयाग है? रुद्र प्रयाग। अब अभी भी इस नदी का नाम अलकनंदा ही है, अभी भी इस नदी का नाम अलकनंदा ही है। उत्तराखंड राज्य में, उत्तराखंड में गंगोत्री ग्लेशियर, ग्लेशियर मतलब जहां पर बर्फ एकत्र हो, गंगोत्री ग्लेशियर से, कौन सा ग्लेशियर है? गंगोत्री। गंगोत्री ग्लेशियर से एक नदी निकलती है और अलकनंदा से जाकर मिलती है। अगर इस नदी की बात करें तो इस नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम भागीरथी।
इस नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है भागीरथी नदी। कौन सी नदी है? भागीरथी नदी। और भागीरथी नदी अलकनंदा से जहां पर आकर मिलती है, अलकनंदा से जहां पर आकर मिलती है, यहाँ पर एक प्रयाग है और इस प्रयाग का नाम क्या है? इस प्रयाग का नाम है देव प्रयाग। क्या नाम है इसका? तो इस प्रयाग का नाम है देव प्रयाग। और देव प्रयाग पर मिलने के बाद, देव प्रयाग पर मिलने के बाद यहाँ से जो नदी का निर्माण होता है, इस नदी का ही नाम क्या है? तो इस नदी का नाम ही है गंगा नदी। क्या नाम इस नदी का? तो इस नदी का नाम है गंगा नदी। और गंगा नदी, गंगा नदी जब यहाँ से आगे बढ़ती है देवप्रयाग से, तो यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण तीर्थ स्थान हैं जिनको आपको याद रखना है। एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थान यहाँ पर ऋषिकेश है, ऋषिकेश। और दूसरा महत्वपूर्ण याद रखना है हरिद्वार। एक ऋषिकेश, तो दूसरा याद क्या रखना है? तो दूसरा याद रखना है कौन सा? हरिद्वार। ये भागीरथी नदी है, भागीरथी नदी से एक छोटी सी नदी आकर मिलती है, भागीरथी नदी से एक छोटी सी नदी आकर मिलती है और छोटी सी नदी जो आकर मिलती है, इस नदी का नाम है भीलांगना, भीलांगना नदी। नदी को मैं आर से लिख दे रहा हूं, भीलांगना नदी है। और भीलांगना नदी जहां पर, भीलांगना नदी जहां पर भागीरथी से मिलती है, यहाँ पर एक बांध का निर्माण किया गया और इस बांध का नाम क्या है? टेहरी बांध। टेहरी बांध भारत का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित गुरुत्वाकर्षण बांध, टेहरी बांध। बाबू पांच राज्यों में बहती है गंगा नदी। ये जितनी भी अभी तक की कहानी है, ये पूरी की पूरी कहानी जिस राज्य की है उस राज्य का नाम है उत्तराखंड। ये पूरी की पूरी कहानी किस राज्य की है? पूरी की पूरी कहानी उत्तराखंड राज्य की है। और उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड में अधिकांश क्षेत्रफल उत्तराखंड का पठा, सॉरी मैदान, पर्वतीय क्षेत्र है और थोड़ा बहुत जो उत्तर प्रदेश से लगा हुआ क्षेत्र है वो मैदानी है। ऋषिकेश तक ये नदी पर्वतों पर ही प्रवाहित होती है, पर्वतीय क्षेत्रों में। सबसे पहले जिस मैदान में प्रवेश करती है उस मैदान का नाम है द्वार, और उस द्वार के मैदान में ही एक शहर बसा हुआ है और उस शहर का नाम क्या है? तो उस शहर का नाम है हरिद्वार। तो गंगा नदी सबसे पहले जिस मैदान में प्रवेश करती है उस मैदान का नाम क्या है? तो उस मैदान का नाम है हरिद्वार। अब एक प्रश्न पूछा जाता है, कितने प्रयाग है? पांच प्रयाग हैं, ठीक है ना। और पांच प्रयाग में विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग, कर्ण प्रयाग, ये रुद्र प्रयाग है, एक कर्ण है यहाँ पर, कर्णप्रयाग, रुद्रप्रयाग और कौन सा देवप्रयाग। एक और है जहां पर गंगा नदी से यमुना, सॉरी यम, गंगा नदी से यमुना नदी आके मिलती है प्रयाग। क्या है? प्रयाग। वो केवल प्रयाग है, जबकि यहाँ पर विष्णु है, नंद है, रुद्र है, कर्ण है और यहाँ पर कौन सा देवप्रयाग। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रयागों की संख्या कितनी है, आप बताएंगे कितनी? पांच। कितनी बताएंगे? पांच। जब तक गंगा नदी का निर्माण नहीं होता है, जब तक उसमें मिलने वाली नदियों को हम प्रयाग के नाम से ही जानते हैं। क्या नाम से जानते हैं? प्रयाग। तो धौली गंगा और विष्णु गंगा कहाँ पर आके मिलती हैं? कहाँ पर? विष्णु प्रयाग। और नदी का निर्माण होता है अलकनंदा। अलकनंदा से नंदाकिनी कहाँ पर मिलती है? नंद प्रयाग में। पिंडार नदी कहाँ मिलती है? कर्ण प्रयाग में। मंदाकिनी नदी कहाँ पर मिलती है? रुद्रप्रयाग में। और भागीरथी नदी कहाँ पर मिलती है? तो भागीरथी नदी मिलती है देवप्रयाग में। तब कहीं जाके निर्माण होता है किस नदी का? तब कहीं जाके निर्माण होता है गंगा नदी का। बद्रीनाथ और जोशीमठ जो है वो विष्णु गंगा के किनारे हैं, जबकि इस क्षेत्र में मंदाकिनी और भागीरथी के बीच के क्षेत्र में यहाँ पर एक महत्वपूर्ण शहर स्थित है, महत्वपूर्ण तीर्थ स्थान है जिसका नाम केदारनाथ। क्या नाम है? तो यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूं, यहाँ पर एक महत्वपूर्ण है और इस महत्वपूर्ण तीर्थ स्थान का नाम है केदारनाथ। केदारनाथ क्या नाम है? तो इसका नाम है केदारनाथ, ठीक ना। ये बात आपको याद रखनी है। तो ये सतोपंथ हिमानी से निकलती है, विष्णुगंगा और धौलीगंगा, ये नदियां अपने क्षेत्र से निकलती हैं, ठीक ना, ज्यादा इसमें नहीं है। तो आज हमने गंगा नदी के केवल आपको ऊपर ऊपर की जानकारी दी कि किस प्रकार गंगा नदी का निर्माण होता है। नेक्स्ट वीडियो इसी से लिंक रहेगा ताकि आपको भटकाव की स्थिति ना हो कि सर एक टॉपिक पूरा नहीं हो रहा दूसरे टॉपिक पे। हम पूरी नदियां पढ़ाएंगे, पूरी उत्तर भारत की नदियां, दक्षिण भारत की नदियां, पूर्वी तट की नदियां, पश्चिमी तट की नदियां, सारी नदियों को पढ़ाएंगे, तभी हम नेक्स्ट टॉपिक पे पढ़ेंगे। तो कल या जब भी मेरा नेक्स्ट लेक्चर आएगा पब्लिकली तो आपको गंगा नदी के आगे का वीडियो उसमें मिलेगा, ठीक ना। एक बार मैं फिर बता देता हूं कि हमारे लिए ऑनलाइन हमारे यहाँ ऑनलाइन बैच स्टार्ट हो रहा है, जिसमें आपको प्रवेश पाने के लिए 8736093317 इस नंबर पर आपको लेखपाल एंट्री करके मैसेज भेजना है। आपको एडमिशन से संबंधित सारी प्रक्रियाएं समझा दी जाएंगी, बता दी जाएंगी, ठीक है मित्रों। तो ख्याल रखिए अपने अपना अच्छे से और अपनी पढ़ाई निरंतर करते रहिए। धन्यवाद।